Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime के इस वीडियो सिरीज के आज के अधियाय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Credit Note Voucher क्या है और उसमें Sales Return के Transactions कैसे Record करते हैं इसके पहले वाले वीडियो में आपने जाना कि Debit Note Voucher क्या है और उसमें Purchase Return के Transactions कैसे Record करते हैं आगे बढ़ने से पहले हम एक बार फिर Credit Note Voucher के बारे में समझ लेते हैं जब किसी भी कारण से Customer Supplier से खरीदे गए माल को Supplier को ही पूरा या अंशिक रूप से वापस कर देता है तो Supplier के लिए ये Sales Return कहलाती है और इसके Transaction को Record करने के लिए Supplier द्वारा Credit Note Voucher का उप्योग किया जाता है इस तरह के Transaction को Record करते समय जो भी माल वापस हुआ है Supplier द्वारा उसे Sales में से कम किया जाता है यही कारण है कि Sales Return का Account, Sales Accounts Group के अंतरगत ही बनाया जाता है इसके अलावा यदि Supplier द्वारा बेचे गए माल में Customer कोई शिकायत करता है और Supplier उन कारणों से सहमत होकर भरपाई के रूप में Customer को कुछ छूट देता है तो इस तरह की छूट को भी Supplier द्वारा Credit Note Voucher में Record किया जाता है Credit Note Voucher के इस उप्योग को हम आगे GST के साथ समझेंगे यहाँ आपको फिर से याद इला दें कि Purchase Voucher वाली वीडियो में हमने बताया था कि Purchase Voucher, Sales Voucher, Debit Note Voucher और Credit Note Voucher मुखिता माल यानि गुड्स से संबंधित है साथ ही इन चारों Vouchers में समान रूप से उप्योग होने वाली कई जानकारियां भी दी थी उन सभी बातों को अच्छे से समझने के लिए पहले Purchase Voucher वाली वीडियो ज़रूर देख लिए आए अप Sales Return का एक Transiction देख लेते हैं हमने मोहन ट्रेडर्स को Invoice No.2 डेटिट 31 जुलाई 2020 को 2,58,000 रुपए का माल बेचा था जिसमें से सोनी टीवी 20 इंच वाला जुकि 24,000 रुपए प्रती नक के हिसाब से बेचा था उसके एक नक की स्क्रीन खराब होने से मोहन ट्रेडर्स ने उसे 31 जुलाई को ही हमें वापस कर दिया यहां टैली में हमने अपनी कंपनी ओपन की हुई है और हम Gateway of Tally पर हैं इस वाइट साइड बेटन बार में यहां पर क्लिक करें और अब यहां से Credit Note पर क्लिक करें देखिए Credit Note Voucher Creation स्क्रीन आ गई है और जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि यदि ये विंडो एज वाउचर ओपन हुई हो तो Change Mode की सहता से Item Invoice कर लें चले आगे बढ़ते हैं F2 की प्रेस करके Date बदल लेते हैं Party Account Name में उस Party का नाम सेलेक्ट करें जिससे माल वापस आया है यानि जो Cells Return कर रहा है Receipt Details में जिस तरह से माल वापस हुआ है उसकी Details दें अब यहां नीचे Original Invoice Details में Original Invoice Number के आगे अपना वो Bill Number टाइप करना है जिसका माल कस्टमर ने हमें वापस किया है उसके बाद यहां अपने Bill की तारिख टाइप करें Enter Press करें देखे पाटी Details वाली विंडो आ रही है यदि आपको इसमें कोई चिंजिस करना हों तो कर लें हमें कोई चिंजिस नहीं करना है इसलिए हम Ctrl और A की प्रेस करके आगे बढ़ रहे हैं लेजर अकाउंट में हमें सेल्स रिटन का लेजर सिलेक करना है यदि ये लेजर बना हुआ नहीं है तो सेल्स अकाउंट्स ग्रूप के अंतरकत बना लें नेम ओफ आइटम में उस आइटम का नाम सेलेक करें जो आइटम वापस आया है यहाँ पर वापस आई हुई क्वंटिटी टाइप करें यहाँ पर जिस रेट से माल बेचा था वो रेट टाइप करें यदि पार्टी ने एक से ज्यादा आइटम्स वापस किये हैं तो इसी तरह सभी आइटम्स को एक एक करके सिलेक कर लें और आखिर में एंटरप्रेस करते हुए एंड ओफ लिस्स सिलेक कर लें इसके बाद निरेशन में माल वापस आने का कारण टाइप करें अब एंटरप्रेस करते हुए वाउचर को एकसेप्ट कर लें आएए अब हम सेल्स रिटन का एक ट्रांजिक्शन तीजी से रिकॉर्ड कर लेते हैं हमने एसके ट्रेडर्स को इन्वोईस नंबर वन डेटेड एक जुलाई दो हजार बीस से एक लाग बीस हजार रुपए का जो माल नगत बेचा था उसमें से सोनी टीवी 30 इंच वाला जोकी 35,000 रुपए प्रतिनक के हिसाब से बीचा था उसके एक नक की बॉड़ी क्रेक होने से एसके ट्रेडर्स ने उसे 31 जुलाई को हमें वापस कर दिया और हमने उसे सेल्स रिटर्न के लिए स्टेट बैंक आफ इंडिया का 35,000 रुपए का चेक दिया ये क्रेडिट नोट वाउचर क्रेशन विंडो आइटम इन्वाइस मोड में पहले से ही ओपन है एफटू की प्रेस करके तारीख बदल लेते हैं पार्टी अकाउंट नेम में यदि हम उस पार्टी को बाद में पैमेंट करने वाले हैं तो उसका अकाउंट सेल्क करना होता है और यदि हम माल वापसी के साथ ही कैश पैमेंट कर रहे हैं तो पार्टी अकाउंट नेम में कैश अकाउंट सेल्क करना होता है और यदि बैंक से payment कर रहे हैं तो bank account सिलेक करना होता है हमने उसे हाथों हाथ चेक दिया इसलिए यहाँ हम अपने उस bank account को सिलेक करेंगे जिसका हमने चेक दिया Receipt Details में जिस तरह से माल वापस हुआ है उसकी details दें अब यहाँ नीचे original invoice details में original invoice number के आगे अपना वो bill number टाइप करें जिसका माल customer ने वापस किया है उसके बाद यहाँ पर अपने bill की तारीख टाइप करें अब enterprise करें देखिए party details फाली window आ रही है यहाँ buyers details ज़रूर देना चाहिए जिससे भविश्य में भी हम यह आसानी से याद कर सकें कि यह माल किस से वापस आया था लेजर अकाउंट में हमें sales return का लेजर सेलेक करना है name of item में उस item का नाम सेलेक करें जो वापस आया है यहाँ पर quantity type करें यहाँ पर जिस rate से माल बेचा था वो rate type करें यदि एक से ज़्यादा items party ने वापस किये हैं तो इसी तरह सभी को एके करके सेलेक कर लें अरंत में एंटर प्रेस करते हुए end of list सेलेक कर लें ऐसा करते ही bank allocations window आ जाएगी आपने party को जिस तरह से payment किया है transaction type में उसका प्रकार सेलेक करना होगा उसके लिए पहले space bar प्रेस करें अब list में से transaction का प्रकार सेलेक करें हम check सेलेक कर रहे हैं instrument number में उस check का number type करें जो हम customer को दे रहे हैं instrument date में check की तारीक type करें इसके बाद narration में माल वापस आने का कारण जरूर type करें और enter press करते हुए voucher को accept कर लें झाल हम झाल झाल य় इस वीडियो में हमने credit note voucher में sales return के transaction कैसे record करते हैं यह आपको बताया इसके बाद वाली वीडियो में हम बताएंगे कि journal voucher क्या है और उसमें transaction कैसे record करते हैं दोस्तो हर वीडियो में हम कुछ नई बातें विस्तार से बताते हैं और बाद में उनका short में उपयोग करते हैं यदि आप चाहते हैं कि कुछ उपयोगी सीखने से आप वन्चित न रह जाएं तो क्रप्या सभी वीडियो उसको क्रमानुसार ही देखें करते हैं